तो गाइस, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम 1 अक्टूबर तक के सभी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF और मंथली PDF चाहते हैं तो current affairs funda ऐप को गूगल प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर लीजिए। वहाँ पर आपको yearly current affairs membership plan मिल जाएगा, उसको आप बाय कर सकते हैं। 4 अक्टूबर तक 10% ऑफ चल रहा है। आप इसके लिए कूपन कोड अप्लाई कर सकते हैं caf10। इसमें आपको एक साल तक हमारा जितना भी PDF मटेरियल है करंट अफेयर से संबंधित वो आपको मिलता रहेगा। आप डाउनलोड कर सकते हैं, प्रिंट आउट भी निकाल सकते हैं। अगर आप चाहें web current affairs funda app से पढ़ सकते हैं, अगर आप चाहें तो वेब लॉगिन भी कर सकते हैं, वेब से भी पढ़ सकते हैं। तो ये लिमिटेड ऑफर है 4 अक्टूबर तक के लिए। अगर आप चाहते हैं बाय करना तो बाय कर सकते हैं। कोई भी अगर आपका डाउट है हमारे इस कोर्स से संबंधित तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। What is the theme for International Day of Older People celebrated on October 1st? 1 अक्टूबर को मनाए जाने वाले वृद्ध लोगों के अंतर्राष्ट्रीय दिवस का विषय क्या है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी है, resilience of older persons in a changing world. आप सभी को जाना चाहिए, हर साल 1 अक्टूबर को International Day of Older People observe किया जाता है। सबसे पहले 1 अक्टूबर 1991 को ये ऑब्जर्व किया गया था। इस बार 2022 में इसका थीम है resilience of older persons in a changing world. Which agency launched Operation Garud? किस एजेंसी ने ऑपरेशन गरुड़ शुरू किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा, सीबीआई। तो आपको जानना चाहिए सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन यानी कि सीबीआई, इसने एक मल्टीफेज ऑपरेशन गरुड़ लॉन्च किया है। ये इलिसिट ड्रग ट्रैफिकिंग नेटवर्क से संबंधित है और इसके तहत सीबीआई ने कई सारी ह्यूज क्वांटिटी में नारकोटिक्स ड्रग सीज की हैं, कई लोगों को अरेस्ट भी किया है। तो ये ऑपरेशन सीबीआई ने इंटरपोल और नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के साथ मिलकर जो है इसको प्लान किया और कंक्लूड किया। हाल ही में हमने ये भी देखा था कि सीबीआई ने ऑपरेशन मेघ चक्र इसको भी लॉन्च किया और ये किससे संबंधित था? ये ऑनलाइन चाइल्ड सेक्सुअल अब्यूज से संबंधित था, पोर्नोग्राफी से संबंधित रहा। What is India's rank in the Global Innovation Index 2022? Global Innovation Index 2022 में भारत की रैंक क्या है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी है फोर्टीथ। काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और आपके आने वाले एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ऐसी संभावना है।
चलिए जानते हैं इसको डिटेल में। आपको जानना चाहिए ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स GII, इसको वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन यानी कि WIPO इसके द्वारा जारी किया जाता है और पहली बार ऐसा हुआ है कि भारत टॉप 40 कंट्रीज में शामिल हुआ है। और यहाँ तक कि जो इसमें एक इंडिकेटर है ICT सर्विसेज एक्सपोर्ट्स, इस इंडिकेटर में तो भारत पहली पोजीशन पर है। इसमें आपको जानना चाहिए कि साल 2021 में भारत की रैंक छियालीसवीं थी, फोर्टी सिक्स्थ थी और यहाँ पर छः रैंक की छलांग लगाकर भारत फोर्टीथ पोजीशन पर आ गया, यानी कि चालीसवें नंबर पर आ गया है 2022 में। टोटल इसमें कितने देशों की रैंकिंग की गई है? 132, 132 देशों की रैंकिंग की गई है। यही नहीं, आपको ये भी जानना चाहिए कि लोअर मिडिल इनकम इकोनॉमी जो है हमारे वर्ल्ड में, लोअर मिडिल इनकम इकोनॉमी, तो उसमें भारत शामिल है और टॉप मोस्ट इकोनॉमी उस सेक्शन में रहा है, लोअर मिडिल इनकम इकोनॉमी में। पहले वियतनाम होता था इसमें टॉप मोस्ट, अब वियतनाम को पीछे छोड़ दिया है। साथ ही आपको जानना चाहिए टर्की और इंडिया, ये दोनों ऐसी कंट्री हैं जो पहली बार टॉप 40 में आई है। तो टर्की तो थर्टी सेवेंथ पोजीशन पर है और भारत है फोर्टीथ पोजीशन पर। चाइना की अगर हम बात करें तो चाइना इलेवेंथ पोजीशन पर है और गिनी लास्ट पर है 132 पर। चाइना देखिए मैंने इसलिए दिया है क्योंकि भारत की जो पड़ोसी कंट्री हैं वो सभी भारत से पीछे हैं, केवल चाइना इलेवेंथ पोजीशन पर है। साथ ही आपको जानना चाहिए लगातार बारहवें साल स्विट्जरलैंड इस इंडेक्स में पहली पोजीशन पर है, इसके बाद फिर यूएस है, फिर स्वीडन है, फिर यूनाइटेड किंगडम है और फिर नीदरलैंड्स है। अगर हम वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन की बात करें, हेडक्वार्टर्स जिनेवा स्विट्जरलैंड में, इसकी स्थापना 14 जुलाई उन्नीस सौ सड़सठ को हुई थी। 193 मेंबर स्टेट्स इसमें शामिल हैं और इसके डायरेक्टर जनरल हैं Daren Tang. Jayanti Patnaik passed away recently, who was she? Jayanti Patnaik का हाल ही में निधन हो गया, वह कौन थी? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर यहाँ ऑप्शन डी रहेगा, first chairperson of National Commission for Women. देखिए बात कर रहे हैं हम जयंती पटनायक जी की। इनका हाल ही में 90 वर्ष की उम्र में निधन हो गया उड़ीसा की कैपिटल भुवनेश्वर में। ये नेशनल वुमेन कमीशन की फर्स्ट चेयरपर्सन थी। इनका कार्यकाल 3 फरवरी उन्नीस सौ बयानवे से 30 जनवरी उन्नीस सौ पचानवे तक रहा है। साथ ही ये 4 टाइम कांग्रेस एमपी भी रही हैं और जो दिवंगत ओडिशा की चीफ मिनिस्टर हैं जानकी बल्लभ पटनायक, उनकी ये वाइफ रही। इसी तरह की ओबिचुरी संबंधित एक और न्यूज़ हम साथ में देखेंगे कि वेटरन कांग्रेस लीडर आर्यदन मोहम्मद, इनका भी हाल ही में केरल के कोझिकोड में निधन हो गया 87 की एज में। ये नीलांबुर सीट से 1977 में केरल लेजिस्लेटिव असेंबली के लिए इलेक्ट हुए थे।
The Union Cabinet approved the proposal for the redevelopment of three major railway stations, New Delhi, Ahmedabad and Mumbai's CSMT. The project involves an investment of what amount? केंद्रीय मंत्रिमंडल ने तीन प्रमुख रेलवे स्टेशनों नई दिल्ली, अहमदाबाद और मुंबई के सीएसएमटी के पुनर्विकास के प्रस्ताव को मंजूरी दी है। परियोजना में कितनी राशि का निवेश शामिल है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा, टेन थाउजेंड करोड़ रुपीस। तो देखिए, यूनियन कैबिनेट ने इंडियन रेलवे का जो प्रपोजल है जिसमें ये कहा गया था कि तीन जो मेजर रेलवे स्टेशन है न्यू दिल्ली, अहमदाबाद और मुंबई का सीएसएमटी, तो इनको रीडेवलप किया जाए, तो इस प्रपोजल को यूनियन कैबिनेट ने अप्रूव कर दिया है और लगभग दस हज़ार करोड़ रुपए की लागत इसमें लगने वाली है। To jointly provide skill training and employment opportunities for persons with disabilities in e-commerce sector, a tripartite MOU was signed amongst Department of Empowerment of Persons with Disabilities and which company? E-commerce क्षेत्र में विकलांग व्यक्तियों के लिए संयुक्त रूप से कौशल प्रशिक्षण और रोजगार के अवसर प्रदान करने के लिए विकलांग व्यक्तियों के लिए अधिकारिता विभाग और किस कंपनी के बीच एक त्रिपक्षीय समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए गए? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा, अमेजॉन सेलर। तो देखिए, एक ट्रिपार्टाइट मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग शामिल किया गया, त्रिपक्षीय एक एमओयू साइन किया गया department of empowerment of persons with disabilities, skill council for persons with disabilities and Amazon seller private limited के बीच में। तो ये तीनों ही मिलकर जो पर्सन्स विद डिसेबिलिटीज़ हैं उनको ई कॉमर्स सेक्टर में स्किल ट्रेनिंग देंगे और एम्प्लॉयमेंट की अपॉर्चुनिटीज़ प्रोवाइड कराएंगे। Amazon seller services private limited के बारे में आपको जानना चाहिए, सोलह अप्रैल दो हज़ार दस को ये कंपनी इनकॉर्पोरेट हुई और इसका रजिस्टर्ड ऑफिस बेंगलुरु कर्नाटक में है। National S C S T hub mega event और कॉन्क्लेव हेल्ड इन विच सिटी? राष्ट्रीय S C S T hub mega event और कॉन्क्लेव किस शहर में आयोजित किया गया? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा, अहमदाबाद। तो देखिए, member of parliament and chairman of parliamentary standing committee on the welfare of scheduled caste and scheduled tribes Kirat Prem ji Bhai Solanki, इन्होंने अहमदाबाद गुजरात में national S C S T hub conclave इसकी अध्यक्षता की है। ये conclave ministry of MSME government of India द्वारा ऑर्गेनाइज किया गया था और इसका मकसद ये रहा कि जो भी national S C S T hub scheme है और अदर स्कीम है इस मिनिस्ट्री की, मिनिस्ट्री ऑफ एमएसएमई की जो स्कीम्स हैं उनके बारे में उनके बारे में अवेयरनेस फैलाना, जागरूक करना लोगों को। फिलहाल आपको एमएसएमई सेक्टर के बारे में भी जानना चाहिए कि जीडीपी में थर्टी परसेंट कंट्रीब्यूशन एमएसएमई सेक्टर का है और जो ओवरऑल एक्सपोर्ट होता है भारत से उसमें भी forty five percent contribution MSME sector का है।
President of India Draupadi Murmu unveiled the foundation stone for ICMR National Institute of Virology South Zone at which place? Bharat के राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने किस स्थान पर ICMR National Institute of Virology दक्षिण क्षेत्र की आधारशिला का अनावरण किया है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन बी रहेगा बेंगलुरु। तो देखिए बेंगलुरु में जो ICMR National Institute of Virology South Zone, इसकी आधारशिला रखी गई है president of India Draupadi Murmu के द्वारा। आपको ये जानना चाहिए कि जो नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी है मेन ये कहाँ पर है? पुणे महाराष्ट्र में। उन्नीस सौ बावन में इसकी स्थापना की गई थी। ये एक मेजर इंस्टीट्यूट है Indian Council of Medical Research ICMR का। कई बार पूछा जाता है कि कहाँ पर स्थित है नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी, सही आंसर पुणे महाराष्ट्र रहेगा। PM Narendra Modi declared the 36th National Games open in Ahmedabad. During the event, he also inaugurated the world-class Swarnim Gujarat Sports University in. PM Narendra Modi ने अहमदाबाद में 36वें राष्ट्रीय खेलों के उद्घाटन की घोषणा की। आयोजन के दौरान उन्होंने देश भर में विश्व स्तरीय स्वर्णिम गुजरात स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी का भी उद्घाटन किया है। चलिए डिटेल में देखेंगे। आपको जानना चाहिए कि थर्टी सिक्स नेशनल गेम्स एडिशन याद रखिएगा, थर्टी सिक्स नेशनल गेम्स है गुजरात में हो रहे हैं। अहमदाबाद की अहमदाबाद में उनतीस सितंबर को नरेंद्र मोदी स्टेडियम में इनको इनोग्रेट किया गया प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के द्वारा। इसी के साथ वडोदरा डिस्ट्रिक्ट में देसर में, वडोदरा डिस्ट्रिक्ट के देसर में स्वर्णिम गुजरात स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी इसको भी इनोग्रेट किया गया प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के द्वारा। नेशनल गेम्स के बारे में हम प्रीवियसली भी कई बार पढ़ चुके हैं, फिर से थोड़ा शॉर्ट में देख लेते हैं कि नेशनल गेम्स ये गुजरात में पहली बार हो रहे हैं। उनतीस सितंबर से बारह अक्टूबर तक चलेंगे और थर्टी सिक्स स्पोर्ट्स डिसिप्लिन्स में यहाँ पार्टिसिपेट कर रहे हैं जो भी स्पोर्ट्स पर्सन हैं, और ये अब तक का बिगेस्ट नेशनल गेम्स रहने वाला है। सिक्स सिटीज़ में होस्ट किया जाएगा, अहमदाबाद, गांधीनगर, सूरत, वडोदरा, राजकोट एंड भावनगर। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने अहमदाबाद मेट्रो प्रोजेक्ट इसको भी इनोग्रेट किया है। इसका जो फेज़ वन है इसको भी इनोग्रेट किया गया है अहमदाबाद एजुकेशन सोसाइटी अहमदाबाद में। साथ ही इन्होंने मेट्रो राइड भी की कालूपुर स्टेशन से दूरदर्शन केंद्र मेट्रो स्टेशन तक। साथ ही आपको जानना चाहिए प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने गांधीनगर मुंबई वंदे भारत एक्सप्रेस इस ट्रेन को भी हरी झंडी दिखाई है गांधीनगर स्टेशन से। आपको बता दें ये थर्ड वंदे वंदे भारत एक्सप्रेस है भारत में। इससे पहले कौन कौन सी है? न्यू दिल्ली वाराणसी रूट पर चलती है और दूसरी चलती है न्यू दिल्ली श्री माता वैष्णो देवी कटरा रूट पर।
Who has been appointed as the CEO of Data Security Council of India? Data, भारतीय डेटा सुरक्षा परिषद के सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा विनायक गोडसे। तो देखिए प्रीमियर इंडस्ट्री बॉडी है data security council of India, इसको नास्कॉम द्वारा इस्टेब्लिश किया गया। तो इन्होंने अपने senior vice president Vinayak Godse को सीईओ बना दिया है। और किसको ये रिप्लेस कर रहे हैं? रामा वेदश्री को। Who has been appointed as the Director General National Centre for Good Governance? राष्ट्रीय सुशासन केंद्र के महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा भरत लाल। तो देखिए यूनियन गवर्नमेंट ने senior bureaucrat and retired Gujarat cadre IFS officer Bharat Lal, इनको National Centre for Good Governance NCGG का डायरेक्टर जनरल नियुक्त किया है कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर एक साल के लिए। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए जो है National Centre for Good Governance है ये एक ऑटोनोमस इंस्टीट्यूट है under Department of Administrative Reforms and Public Grievances Government of India. इसका हेड ऑफिस न्यू दिल्ली में है और मसूरी में इसकी ब्रांच ऑफिस है। इसी तरह की आपको एक और अपॉइंटमेंट देखनी चाहिए कि संजय कुमार राकेश, इनको C S C e governance India S P V इसका मैनेजिंग डायरेक्टर नियुक्त किया गया है और ये दिनेश त्यागी को रिप्लेस कर रहे हैं इस पोजीशन पर। Name the NHRC chairperson who has been elected as a member of the governance committee of the Asia Pacific Forum. NHRC अध्यक्ष का नाम बताइए जिन्हें एशिया पैसिफिक फोरम की गवर्नेंस कमेटी के अध्यक्ष के रूप में चुना गया है। ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी रहेगा अरुण कुमार मिश्रा। तो देखिए NHRC National Human Rights Commission के चेयरपर्सन है जस्टिस रिटायर्ड अरुण कुमार मिश्रा। इनको governance committee of the Asia Pacific Forum APF इसके मेंबर के रूप में इलेक्ट किया गया है। आपको जानना चाहिए कि जो ये Asia Pacific Forum governance committee है इसमें पांच मेंबर होते हैं और ये एपीएफ जनरल असेंबली को रिकमेंडेशंस देते हैं। किससे संबंधित? ह्यूमन राइट्स से संबंधित, उनके प्रमोशन से संबंधित, उनके प्रोटेक्शन से संबंधित। आपको जानना चाहिए इनको साथ ही Global Alliance of National Human Rights Institutions G N H R I Bureau इसका भी मेंबर नियुक्त किया गया है। आपको जानना चाहिए जो ये G A G A N H R I है ये one of the largest human rights networks है वर्ल्ड वाइड। तो ये जो है एक एग्जीक्यूटिव कमेटी होती है, सोलह मेंबर होते हैं इसमें और चार मेंबर हर एक रीजन से आता है, अफ्रीका, अमेरिकाज, एशिया पैसिफिक और यूरोप से।
Who has been approved by the Reserve Bank of India as the Managing Director and Chief Executive Officer of CSB Bank for 3 years? भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा सीएसबी बैंक के प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में तीन साल के लिए किससे, तीन साल के लिए किसकी नियुक्ति को मंजूरी दी गई है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा, प्रलय मंडल। तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने कहा है कि सीएसबी बैंक के managing director and chief executive officer के तौर पर हम प्रलय मंडल के अपॉइंटमेंट को अप्रूव करते हैं तीन साल के लिए। आपको बताते हैं जो प्रलय मंडल हैं ये सीएसबी बैंक ज्वाइन करने से पहले एक्सिस बैंक के रिटेल Banking के हेड थे। सीएसबी बैंक को पहले कैथोलिक सीरियन बैंक लिमिटेड के नाम से जाना जाता था। इसका हेडक्वार्टर थ्रिसूर केरल में है। The RBI Monetary Policy Committee decided to hike the repo rate by 50 basis points to what percent? RBI की मौद्रिक नीति समिति ने रेपो दर को 50 आधार अंकों से बढ़ाकर कितने प्रतिशत करने का निर्णय लिया है? सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा 5.9%। देखिएगा सबसे ऊपर देखिए मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी सितंबर 2022, तो सितंबर 2022 की मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी है। ये जो ये जो मॉनेटरी पॉलिसी रिपोर्ट, माफ़ कीजिए, मॉनेटरी पॉलिसी रिपोर्ट है, तो ये किसके तहत पब्लिश की जाती है, ये भी बगल में लिखा हुआ है इसके साइड में आगे, ये भी एग्जाम में पूछ लिया जाता है। तो reserve bank of India act 1934 की जो सेक्शन 45 जेड जेड एम है, तो इसके तहत इसको पब्लिश किया जाता है मॉनेटरी पॉलिसी रिपोर्ट को। तो देखिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने अपनी मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के तहत ये डिसाइड किया कि जो रेपो रेट है उसमें 50 बेसिस पॉइंट्स का जो है हाइक किया गया है, और ये जो हाइक किया गया है रेपो रेट में ये लगातार चौथी बार किया गया है आरबीआई के द्वारा। तो इसी हाइक के साथ अब रेपो रेट कितना हो गया है 5.90%। तो यहाँ पर रेपो रेट जो है बढ़ाई गई है, इसका मतलब आरबीआई के लिए जो मेन कंसर्न है वो इन्फ्लेशन है। आपको जानना चाहिए इस करंट फाइनेंशियल ईयर में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया अब तक रेपो रेट को 190 बेसिस पॉइंट्स तक बढ़ा चुका है। अच्छा, साथ ही अगर हम स्टैंडिंग डिपॉजिट फैसिलिटी रेट की बात करें तो ये 5.65% रहेगा और मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी रेट ये 6.15% रहने वाला है। साथ ही आरबीआई ने भी कहा है कि RBI will remain focused on withdrawal of accommodation. देखिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के कई तरह के मुख्यतः तीन तरह के स्टांस होते हैं, एकोमोडेटिव, न्यूट्रल और हॉकिश। तो देखिए एकोमोडेटिव स्टांस का मतलब क्या होता है? एकोमोडेटिव स्टांस में जो आरबीआई का मकसद, जो कंसर्न है वो इन्फ्लेशन नहीं होता बल्कि मनी सप्लाई होता है। मनी सप्लाई करना, तो मार्केट में मनी इन्फ्यूज़ करना। तो मनी सप्लाई बढ़ाने के लिए आरबीआई क्या करता है, रेपो रेट को जो है उसमें उसको नीचे कर देता है, घटा देता है रेपो रेट को, ठीक है। तो उसको बोलते हैं एकोमोडेशन, यानी कि आप मनी सप्लाई करना चाहते हैं। तो यहाँ पर आरबीआई ने अब क्या किया है, रेपो रेट को बढ़ाया है। इसका मतलब आरबीआई अब क्या कर रहा है, किस चीज़ पर फोकस कर रहा है, एकोमोडेशन स्टांस से अब दूर जा रहा है, उसको विड्रॉ कर रहा है।
आ रही है बात समझ में? हॉकिश की तरफ जा रहा है। साथ ही जो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी है इसने फिस्कल ईयर 23 की जो जीडीपी ग्रोथ फोरकास्ट है उसको 7.2% पहले बताया था, अब इसको 7% कर दिया है। साथ ही जो नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर हमारा होने वाला है उसके फर्स्ट क्वार्टर में जो हमारी जीडीपी ग्रोथ है उसको 6.7% आरबीआई ने प्रेडिक्ट किया है। साथ ही फिस्कल ईयर 23 के लिए जो इन्फ्लेशन प्रोजेक्शन है उसको अनचेंज रखा है 6.7% पर। तो यहाँ पर आप ब्रीफ में दे सकते हैं जो भी मैंने आपको बताया है। ये मैं आपके साथ टेलीग्राम पर भी शेयर कर दूंगा ताकि आप आसानी से पढ़ सकें इनको। Which state won the best adventure tourism destination award? किस राज्य ने सर्वश्रेष्ठ सहायक, अ, साहसिक पर्यटन गंतव्य पुरस्कार जीता? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा, उत्तराखंड। तो देखिए उत्तराखंड को ministry of tourism government of India द्वारा best adventure tourism destination and all round development of tourism का अवार्ड दिया गया है। तो ये अवार्ड जो उत्तराखंड के state tourism and culture minister हैं सतपाल महाराज, इनको दिया गया हमारे जो वाइस प्रेसिडेंट हैं जगदीप धनखड़, इनके द्वारा। As per the World Bank, what is the expected growth forecast for the East Asia and Pacific region in 2022? विश्व बैंक के अनुसार 2022 में पूर्वी एशिया और प्रशांत क्षेत्र के लिए अपेक्षित विकास पूर्वानुमान क्या है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी है 3.2%। तो देखिए वर्ल्ड बैंक ने, अ, एक रिपोर्ट में अपनी, अ, ये एक्सपेक्ट किया है कि 2022 में जो ग्रोथ रहने वाली है ईस्ट एशिया और पैसिफिक रीजन की, ये स्लो डाउन होगी इंक्लूडिंग चाइना। तो पहले इन्होंने 5.0% बताया था अप्रैल में, अब इसको कर दिया है 3.2%। Name the women's rights activist who has been honored with the Changemaker Award at the UN SDG Action Awards. उस महिला अधिकार कार्यकर्ता का नाम बताइए जिसे UNSDG Action Awards में चेंज मेकर पुरस्कार से सम्मानित किया गया। ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा सृष्टि बख्शी। तो देखिए सृष्टि बख्शी ये विमेंस राइट एक्टिविस्ट हैं, इनको UNSDG Action Awards में चेंज मेकर अवार्ड दिया गया है। किस लिए? For confronting gender based violence and advocating for safe access to public spaces. तो जेंडर बेस्ड वायलेंस होता है जो, आ, आप समझ सकते हैं लेडीज़ पर जो वायलेंस होता है, तो उसको नकारने के लिए और पब्लिक स्पेसेस के लिए, पब्लिक स्पेसेस में जो है सेफ एक्सेस के लिए ये अवार्ड इनको दिया गया है। आपको जानना चाहिए जो अवार्ड है ये UN, अ, SDG action campaign का एक फ्लैगशिप अवार्ड है और चाहता है कि किस तरह से एक हेल्दी प्लेनेट बन सके और जो हमारी लाइफ है वो किस तरह से एक सस्टेनेबल फ्यूचर की ओर बढ़ सके।
Union Minister of Road Transport and Highways Nitin Gadkari unveiled the miniature of the state of the art EV charging station conceptu-, uh, conceptualized by which agency? केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने किस एजेंसी द्वारा परिकल्पित अत्याधुनिक ईवी चार्जिंग स्टेशन के लघुचित्र का अनावरण किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा एनएचईवी। तो यहाँ पर आपको जानना चाहिए जो union minister of road transport and highways Nitin Gadkari हैं, इन्होंने पहली बार ऐसा हुआ है भारत में कि कोई एक state of the art EV electric vehicle charging station का एक मिनिएचर यानी कि एक छोटा सा मॉडल का अनावरण किया गया है। और इसको कंसेप्चुलाइज किसने किया, किसके द्वारा ये मॉडल लाया गया? National highways for EV NHEV के द्वारा। तो देखिए इसमें यही बताया जा रहा है, एनएचईवी ने जो ये मॉडल पेश किया है इसमें दिखाया गया है कि किस तरह से आने वाले टाइम में जब इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की तादाद बढ़ जाएगी, किस तरह से हम जो नेशनल हाईवेज हैं उनमें पेट्रोल पंप्स को जो इलेक्ट्रिक व्हीकल चार्जिंग स्टेशन है उससे रिप्लेस कर सकते हैं। तो देखिए ये जो फेस है ये पायलट बेसिस पर चल भी रहा है दिल्ली जयपुर स्ट्रेच में 9 सितंबर से, और अपने कंक्लूडिंग फेस पर है ये। तो ये अभी पायलट बेसिस पर चल रहा है, यानी कि छोटे स्तर पर चलाया जा रहा है। साथ ही आपको भी जानना चाहिए नितिन गडकरी ने ये भी कहा है कि जो हमने पैसेंजर कार्स में मिनिमम 6 एयरबैग्स मैंडेटरी किए हैं, ये अगले साल 1 अक्टूबर 2023 से अस्तित्व में आएंगे ये वाले रूल। तो पैसेंजर कार्स में मिनिमम 6 एयरबैग्स होने चाहिए 1 अक्टूबर 2023 से। Which bank announced the launch of खुशियों का त्योहार, its annual festive campaign with a range of offers for customers? किस बैंक ने ग्राहकों के लिए कई ऑफर्स के साथ अपना वार्षिक उत्सव अभियान खुशियों का त्योहार शुरू करने की घोषणा की? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन बी है बैंक ऑफ बड़ौदा। तो देखिए जैसे कि अब फेस्टिव सीजन शुरू होने वाला है तो बैंक ऑफ बड़ौदा ने अपना एक खुशियों का त्यौहार इस तरह का एक एनुअल फेस्टिव कैंपेन शुरू किया है। कस्टमर्स को कई ऑफर्स इसमें दिए जा रहे हैं, जैसे कि attractive interest rate home loans पर, कार लोन्स पर, और कई तरह के डिस्काउंट भी ये प्रोवाइड करा रहा है अपनी सर्विसेज पर। बाकी बैंक ऑफ बड़ौदा के बारे में आप जानते हैं, हेडक्वार्टर्स वडोदरा गुजरात में, M D and C O Sanjeev Chadha है, टैगलाइन है India's international bank. Indian FMGC company Pintola roped in whom as brand ambassador? भारतीय एफएमजीसी कंपनी पिंटोला ने किसे ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन भी रहेगा Sunil Chhetri.
तो देखिए हमारा एक सुपर फूड ब्रांड है पिंटोला, इसने सुनील छेत्री को अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। अच्छा, सुनील छेत्री जो है हाल ही में एक बहुत खास कारण से चर्चा में रहे, क्योंकि फीफा द्वारा इन्हें सम्मानित किया गया है। एक डॉक्यूमेंट्री फीफा ने लॉन्च की है जिसका नाम है कैप्टन फैंटास्टिक। तो ये किस पर बेस्ड है? जो इंडियन फुटबॉल कैप्टन है सुनील छेत्री, इन इनके इन पर बेस्ड है। इसी के साथ इन्होंने एक ग्राफिक इमेज भी शो की है जिसमें जिसमें क्रिस्टियानो रोनाल्डो और लायोनेल मेसी के साथ ये एक स्टेज शेयर कर रहे हैं। आपको जानना चाहिए सुनील छेत्री ये सिकंदराबाद में इनका जन्म हुआ था, क्योंकि सुनील छेत्री कई बार चर्चा में रहते हैं तो आपको जानना चाहिए कि ये कहाँ से हैं। तो सिकंदराबाद जो पहले आंध्र प्रदेश में आता था, तेलंगाना में आता है, तो यहाँ पर इनका जन्म हुआ था। साथ ही आपको जानना चाहिए private health care service provider हैं बुर्जिल होल्डिंग्स, इन्होंने शाहरुख खान को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। साथ ही अपर केस जो कि इको फ्रेंडली लगेज ब्रांड है, इसने जसप्रीत बुमराह को अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। चलिए प्रीवियस Assignment Questions के आंसर देखेंगे। Bhavai is a genre of folk dance popular in which state? Answer is Gujarat. Who is the first driver from China to drive in Formula One? Answer is Zhou Guanyu. With which country has Venezuela restored its diplomatic ties after 3 years? Colombia. During financial year 2021, which state had the highest organic agriculture area with approximately 1.6 million hectares across India? Right answer, Madhya Pradesh, followed by Rajasthan. With which investment firm will the Hero Group invest 450 million US dollar in Hero Future Energies? Answer is KKR. In August 2022, India's National Hydroelectric Power Corporation Limited signed an MOU with which country to develop the West Seti and West uh, West Seti and Seti River project? Answer is Nepal. How many satellites of OneWeb arrive at the Satish Dhawan Space Center in Sriharikota, STSCHAR, India, ahead of the first dedicated commercial launch for New Space India Limited using GSLV Mark 3 project? Answer is uh, Mark 3 rocket. Answer is 36. और आप में से कई स्टूडेंट्स ने बिल्कुल सही आंसर दिया है। इसी तरह से आप पार्टिसिपेट करते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। चलिए आज के Assignment Questions हम देखेंगे। Tale Valley Wildlife Sanctuary is located in which state? Who is the third highest scoring active men's international player? यहाँ पर फुटबॉल की बात हो रही है। Who is the third highest scoring active men's football international player? Adani Green Energy has commissioned a 324.4 megawatt wind power plant in dash Madhya Pradesh. किस स्थान पर किया है? मध्य प्रदेश के। With which investment firm will the Hero Group invest? ये तो हो गया ना क्वेश्चन, इसको रहने दीजिएगा। Name the NASA spacecraft launched last November that rammed an asteroid at blistering speed of 22,500 km per hour.
As per the Minister of State for Finance Pankaj Chaudhary, Indian fintech market expected to reach 150 billion US dollar by which year? Which maritime patrol aircraft of the Indian Navy participated in the multinational maritime exercise Kakadu 2022 hosted by Royal Australian Navy in Darwin from 12 to 25th September 2022 along with INS Satpura? तो किस मैरीटाइम पेट्रोल एयरक्राफ्ट ने यहाँ पर पार्टिसिपेट किया है एक्सरसाइज ककाडू 2022 में, ये आपको बताना है। तो इन छह क्वेश्चंस के आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा। जो फोर्थ क्वेश्चन है तो हम कर चुके हैं ना, तो टोटल सिक्स क्वेश्चंस के आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। यदि आपको एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो वो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। साथ ही current affairs funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विज हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्क्रिप्शन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर हमारे करंट अफेयर्स की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें। अपने दोस्तों के साथ, फेलो एस्पिरेंट्स के साथ हमारे करंट अफेयर्स को शेयर जरूर करें। आज का सेशन आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। Thank you guys.